कि चालीज हमारे फौजी मारे गए थे उसके लिए जिम्मेदार कौन है ते राहूल गांधी जी के दिमाग का खोखला पना आज जो कॉमेंट राहूल गांधी का आया है वो शर्मनाक कॉमेंट पुलवामा पर डर्टी पॉलिटिक्स नमस्कार आर नाइन टीवी पर देन भर की सबसे बड़ी बहस में स्वागत है आपका मैं हूँ आपके साथ कुल्रीब सिंग पठानिया आज से ठीक एक साल पहले का वो किस्सा याद होगा पुलवामा में 40 जवानों की शहादत जिसके बाद पूरा देश रो रहा था लेकिन सियासत तब भी हुई आज उस खटना का एक साल पूरा हो गया लेकिन सियासत आज भी हो रही है राहुल गांधी ने ट्वीट करके कुछ सवाल खड़े किये और उन सवालों ने अब सियासत की नई लडाई शुरू कर दी है तो क्या राहुल गांधी के इस तरह के बेतुके सवाल जायस है या राहुल गांधी की बात पर विचार करा जाना चाहिए ऐसे तमाम सवालों के साथ आज अगले एक घंटे की बहस लेकिन उससे पहले ये खास रिपोर्ट हमले का सबसे ज्यादा फाइदा किसने उठाया हमले के बाद हुई जाँच में क्या निकल कर आया सुरक्षा में हुई चूप को लेकर बीचे पीस सरकार में किसकी जवाब देही तैह हुई सोच रहे हैं ना आज के दिन जब शहादत को याद किया जा रहा है तो सियासत के सवालों का क्या काम लेकिन सियासत चीज ही ऐसी है जो वक्त और मौका नहीं देखती सिर्फ और सिर्फ अपना फाइदा देखती है शायद ऐसा ही फाइदा आज के दिन में राहुल गांधी को दिखा और पुलवामा हमले पर सियासी सुर साथ ने शुरू कर दिये आज जब हम पुलवामा हमले में शही चाली जवानों को याद कर रहे हैं तो सवाल पूछते हैं हमले का सबसे ज्यादा फाइदा किसे उठाया हमले के बाद हुई जाँच में क्या खुलासा हुआ सुरक्षा में हुई चूप को लेकर बीचे पी सरकार में किसकी जवाब देही तै हुई बस राहुल गांधी के इस एक ट्वीट में सियासत दाउं को सवाल उठाने का मौका दे दिया पुलवामा हमले के बाहारे राहुल गांधी हमले के बाद सरकार को कटखरे में खड़ा कर रहे थे सवाल दागे तो सियासत शुरू हो गए राहुल के इस एक ट्वीट के साथी बीचे पी को भी राहुल गांधी पर सवाल दागने का मौका मिल गया कि राउल गांधी जी के दिमाग का खोकला पन है कि जिस विशय पर देश ने एक बहुत समर्थवान देश के रूप में दुनिया में अपनी उपस्तिती दर्ज कराई जिसके बाद सहीदों को सही सद्धांजली दिया गया और सर्जिकल स्ट्राइक करके एयर स्ट्राइक करके और लोगों को हमारे आतंकवात का पालपोशन करने वाले पडोसी को सही सबक सिखाया गया उस बात को सहीदों को सद्धांजली देने की जगए उस बात को उभाड करके उस बात को छिड़ करके कांग्रेस ऐसे अपना ही थूतू करा रही है ये राहूल गांधी जी की पुरानी आदत है जब भी देश के साथ खड़े होने का वक्त आता है उस समय राहूल गांधी देश से नदारत रहते हैं देश के साथ खड़े नहीं होते हैं और पूरे देश की भावनाओं को आहत करते हैं आज जो कमेंट राहूल गांधी का आ आज जब पूरा हिंदुस्तान एक जूट होकर पाकिस्तान के खिलाफ खड़ा है नमन कर रहा है वीर शहीदों को आप इस पर सवाल उठा रहे हैं और फाइदे के बारे में पूछ रहे हैं। और अगर राहुल गांधी जी में ये साहस नहीं है तो मैं कॉंग्रेस अध्यक्षा से ये डिमेंड करता हूँ कि अध्यक्ष के नाते सोनिया गांधी जी पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी के बयान पर शमायाचना करें। चालिस हमारे फाजी मारे गए थे उसके लिए जिम्मेदार कौन है उसका फाइदा उठाने की कोशिश किसने की है क्यों नहीं सच्चाई देश के सामने आ रही है चालिस फाजी मारे गए वहां पर इतनी बड़ी तादाद में आर्डी एक्स कैसे पहुँचा सरकार क्यों ख अर्ग और वितर के बीच मर्यादा की एक रेखा है बेशक देश को ये जाने का हक है कि जवानों की शहादत के बाद क्या वादे पूरे हुए लेकिन इन वादों की हकीकत जाने में सियासत का जब स्तर गिरने लगता है तो सवाल उठने जायस हो जाते हैं आमित दूबे आर नाइन टीवी उत्तर परदेश उत्तरा खंड तो आज अपलवामा की शहादत को एक साल पूरा हो चुका है सभी चालिस जवानों को आर नाइन टीवी के और से शत शत नमन लेकिन उससे पहले हमारे सवाल अब चर्चा की शुरुआत करे हमारे सवाल शहा सत के लिए सेना पर सवाल क्यों कितने जायज है राहुल गांधी के सवाल क्या सरकार के एक्शन पर राहुल के सवाल सही है राहुल गांधी के आरोपों का सच क्या है तो आज पुर्वामा को पूरा एक साल हो गया उस रोज अवंती पुरा के आस पास सी एर पी एफ का कॉन रहा होता है कश्मीर पहुंचना होता है श्रीनगर पहुंचना होता है लेकिन उससे पहले ही साड़े तीन सो किलो आर्डी एक्स बिसफोटक के साथ एक शक्स उस काफिले में खुश जाता है और फिर उसके बाद जो होता है चालिस जवानों की शहादत हो जाती है उसका जिम् पर बड़े गैस पैनल में पूचह जाएंगे और मुखातिब करवादूँ आपको सभी जितने भी हमारे महमार इस वक़्ख पैनल में है संदीब दूबे जी नेता बीजेपी के इस वक्ट हमारे साथ हरिश भार दो आज नेता कॉंघरेस के इस वक्ट हमारे साथ हैं बहुत-बहुत स्वागत है आपका आरणाइव। तो खबर आपको पता ही होगी आज पलबामा। और शुरुात करते हैं बनी चर्चा की और चर्चा की शुरुआत है क्योंकर सबसे पहले सवाल जो खड़े किये है राहUL गांदी साहब जो आज नमन करने का दिन था उस पर ये सवाल उठाने जायज थे अगर ये सवाल उठाने ही थे तो फिर पूरा साल पड़ा हुआ था आप अपनी सियासत के हिसाब से जब आपको लगता है कि अब मुफीद वक्त है उस वक्त इस तरीके के सवाल दाग देते हैं तो शुरुआत आपसे ही करते हैं हरिश भारद्वाज साहब आज शत शत नमन करने का दिन था लेकिन राहुल गांधी के सवाल कुछ ऐसे थे जिस पर पूरा महौल सा बिगड़ कर रह गया आज के ऐसा कुछ होना चाहिए था जवाब आपसे हरिश भारद्वाज देखे सरपठम तो जो उस वक्त चालीस जवान शहीद हुए थे भारत माला के जो सपूत शहीद हुए थे उनको शशत नमन और सशत प्रणाम और शर्धान जिली हमारी उपसे हम प्रस्तुत करना चाहते हैं अब आपका जो प्रशन उठता था उस पर मैं आता हूँ देखे अभी जो प्रशन है वो सिर्फ इतना सा है कि जिस प्रकार से अभी एक जो DSP था वो दो आतंकवादियों को दिल्ली चुनाब से पहले एन पहले वहां से दो आतंकवादियों को विस्पोटक लेकर के और गरनेड लेकर के इस दविंदर सिंग नाम का एक जो DSP था वो लेकर के यहाँ दिल्ली चुनाव से पहले दिल्ली लेकर आ रहा था और वही दविंदर सिंग जो था वो पुलवामा हमले से पहले वहाँ पर भी पोस्टिट था तो जो साड़े 300 किलो जो RDX थी वो एन लोगसभा चुनावों से हाला कि वो लोगसभा चुनावों से ठीक पहले एक RDX वहाँ पर कानवाई के अंदर जाती है और जा करके वहाँ पर विस्पोर्ट होता है और हमारे सेना के 40 जवानों की शहादत होती है उस शहादत के पश्चात देश में एक अलेक दूसरे प्रकार का माहौल हुआ और उस लोग चुपकर चिल्मन में रहकर इस तरीके से वार करते हैं आप या तो खुलकर सामने आई या पूरी तरह से छुप जाईए निश्याना किस पर है आपका क्या प्रायोजित लगता है आपको प्रायोजित लगता है हम ये कहना चाह रहे हैं कि जो DSP था वो आया था दिल् आतंकवादियों को भी ले करके आ रहा था तो हमारा प्रशन सिर्फ इतना सा है भारत की सरकार से भारत की जो वहां पर बैठे हुए लोग हैं कि क्या कोई ऐसी शक्ति तो नहीं है जो देश के अंदर चुनावों से एंद पहले ऐसे हमले करवाती है और करवा करके उसका रा करके और डारी लगा करके वोट मांगने की कोशिश कर रहे थे उस वक्त तो अगर हम ऐसा प्रशन उठा रहे हैं उनको नमन करते हुए उठा रहे हैं हमने पाकिस्तान को हरा दिया हमने वहां पर स्ट्राइक की वहां के लोगों को मार दिया और तरह तरह के लोगों सेना ने ये बयान दिया, सेरा ने कहा कि हमारे जो प्रमुचेना प्रमुख ने कि हमारा एर स्ट्राइक हुआ, हमें उसके हताहत की कोई संख्या पता नहीं है, लेकिन वो कौन लोग है, जो कहते हैं, 600 मरे थे, 700 मरे थे, 1000 मार दिये, 2000 मार दिये, वो इंटरसेप्ट हो गया, वो हमारे पास है कानून, तो हमारा सिर्फ इतना सा तरक है, कि वो कौन सी पार्टी है, वो कौन लोग है, जो उनकी शहादत पर भादा उठाना चाहते हैं, राजबिती करना चाहते थे, मामले की जाच एनाइए कर रही है, मुझे ये बताइए, मुझे ये बताइए, अफजल संदीब दूबेशाब, जो इसको सपोर्ट करता है, इसको राजबती का अवाज दिलवाया था, ये ब्यक्ति कहीं उस पुलवावावा में अटेक हुआ, उसमें शामिल तो नहीं था, ये किसकी सामिल तो नहीं था, वो दिल्ली के अंदर आतंग वादियों कुछ चिनाफ स कुछ सामने नहीं आ रहा कुलदीब जी देखे जो हमारे मित्र कॉंग्रेस के चिल्ला चिल्ला के कह रहे हैं अगर मैं पूछू तो भारत के पुरू प्रधानमंत्री मनि इंद्रा गांधी जी के हत्या हो गई उसमें किसको फायदा हुआ कौन फायदे के लिए उनकी हत्या कर कौने को में हर राजियों में बम फुटते थे कॉंग्रेस के सरकार में उसमें किसका फायदा हो रहा था आज इस देश में फायदे नुक्सान की राजनीद का दिन नहीं था आज तो दिन मुझे तोड लेना बनमाली उस पर पर तुदेना फेक जिस पर जाय बीर अनेक ऐसी प्रमान उस दिन दे दिया कि जिस दिन सेना के तरफ किसी ने आँख उठा के देखा और जब बात आई कि जैसे मुहंबत सामील है विदेशी ताक्ते सामील है तो हमारी सरकार ने घंटों की देरी नहीं करी सेना के हाथों में कमांद ठमा दिया और कहा कि सेना जो है उप्युक कदम उठाए, साशिक नेडना लेगा तो उसके लिए भी सरकार जिम्मेदार है यानि सरकार क्या करे, चित भी मेरी पट भी मेरी, हर काम में आप ही आप है देखिए साब, ये देश हम सब का है हम सब के अच्छे बुरे कर्म से ये देश प्रभावित होता है, अगर हम सब लोगों को इस देश को बेहतर बनाना है तो स्वेम में सुधार करना होश्यक है और मैं कहता हूँ आज कॉंग्रेस के मित्र बैटे हुए आज एक सबूत लाके दे दें जिस तरह की ये आलोचना करना है, मैं पहला आदमी होगा कि भारती जनता पार्टी का परतियाक कर दूँगा जिस पार्टी में हूँ छोड़ दूँगा मैं कॉंग्रेस और बीजेपी बनके ये बात नहीं करना चाहता हूँ मैं इस देश का एक नागरिक बनके बात करना चाहता हूँ कि जो सिपाही हमारा जो सेना पे है माइनस 10 डिग्री, 20 डिग्री पे वो शरहत पे रक्षा कर रहा है वो सहीद हो जाते हैं उनके लिए उनके परिवार के लिए अगर हम नहीं सोचेंगे उनको सहत नहीं बढ़ाएंगे तो इस देश के लिए खड़ा होने वाला व्यक्ति ख़़ाने वाले समय में नहीं मिलेगा यहां सब की नहीं तिक्सिम में दारी है तीन साल आपने महबूबा मुफ्ती के साथ मिलकर सरकार चलाई उस दौरान देविंदर सिंग थे डियस्पी थे रासपती का इनाम आपने दलवाया हुने आज किसने पकड़ाय साहब आज वो पकड़ में आया ना चोर है छुपा हुआ था पकड़ में आया जो गलत लोग है संदिक लोग है आज जम्मो कश्मिर के अंदर क्या है अचानक से वो पत्थर बाजी बंध हो गई यह अचानक से देश के कोने कोने में बम बम के घटनाय बंध हो गए आज दिल्ली में आके आज बगला हुआ है अब जो अमंच चैन आ रहा है वहाँ पर लोगगर जो कैसृलिटियर बहुत कम यहां शूटिंग चल रही थी जिम कॉर्बेट के अंदर और उस संयोग प्रियोग के अंदर अगर 12-14 गंटे बाद भी वो शूटिंग चलती रही और 40 हमारे जवान शहीद आगे तो हम यह जानना चाहरे हैं कि वो जो बिस्पोथ हुआ था इस बात का जवाब आपको देना ह होगा जब पुलवामा अटैक होता है उसकी जिम्मेदारी जैसे महम्मद लेता है अधर जो डार था वो आतंकी जैश का था पाकिस्तार मांगती है इस्टाने किया था अमेरिका अपरी ऑपिशियल डिखलेरोशन में अमेरिका यह करवाया हमारा कॉन रहती था नहीं अगर जैसे मुहम्मद यह माता है कि वाकिया हम ना कर वाया है तो हम को फासिद होगे जाज कैसे होती है करनल जैपी सिंग जी आप बताईए कि वाकिय कोई साधिश हुई क्योंकि मैं यह भी समझना चाहूँगा कि 1987 के बाद माहौल बिगड़ना शुरू हो गया था कश्मीर का और उसके बाद क्या कुछ नहीं हुआ तमाम एक्सोडस हो गए वहाँ पर रहने वाली कई कॉमुनिटीज के तो क्या उसके बीचे भी साधिश थी कोई क्या हमारे ही मिली भगत थी उसमें कोई सबसे पहले आज पूरा देश 14 फरवरी को एक ब्लैक डे के रूप में मना रहा है और पूरा देश जो हमारे बहादुर जवान 44 जो शहीद होए थे उनको भाव भेने सजदांजली अर्पित कर रहा है पूरा देश अब यहाँ पर कुछ राजनेता जिस तरह से डर्टी कर रहे हैं मैं पूर सैनिक होने के नाते बड़े दुख के साथ कहता हूं कि इस तरह जवानों की सादत पर और जब देश पूरा ब्लैक डे मना रहा है आज 14 फरवरी को क्योंकि देश मैं एक ऐसी चोट पहुचाई थी पुलवामा अटैक के माध्यम से कि उसको देश नहीं जो उग्र इस्लामिक संग्ठन विरोधी ताकते हैं जो जम्मू का सदेर में शक्रियां थी उन्हीं को ही फायदा होता है ये कोई जिस तरह से आप बारदवाज जी ने कांगरेस प्रवक्ता हैं उन्होंने सवाल उठाया कि जो ये डियस पी हैं वो उसमें इन्वाल्व थे पुल्वामा टेकमेर वो यहाँ पर जो है आडियस लाते हैं उनको अरेश्ट किया है इसका इससे कोई तालुक नहीं है क्योंकि वो तो देश विरोधी ताकतों से मिला हुआ है ये डियस पी और जिस तरह से देश विरोधी ताकतों ने जेंड के को तबा कर रखा था आज उनको सबक मिल गया है जिस तरह से डर्टी पॉलिटेक्स चल रही है और कांग्रेस ने जिस तरह से हमारे जो शहीद होएं अभी एक कांग्रेस प्रवक्ता तीवी पर देख रहे थे के जवान मारे गए जवान मारे नहीं गए वहाँ पर कोई अक्सिटेंट नहीं हुआ ये शोची समझी साजिस्ती जो विरोधी ताक्त हैं उसमें आतंकी घड़नाओं को अंजनाम दिया था उसमें हमारे वीर बाहदुर जवान शहीद होएते न गी मारे गेते आज मेरे को बड़ा दुक होता है और मारे गेते वह जवान सहीद होएते तो आज जो है रावल जी ना जो सवाल किया है किसको फायदा हुआ विरोधित ताक्तों को फायदा हुआ जिस तरह से आप बयान बाजी कर रहे हैं आपको फायदा हुआ है विश्वेंदर जी सवाल यहां पर दरसर यूँ खड़ा होता है खड़ा इसलिए होता है कि लगतार किसने फाइदा लिया 2019 के चुनावों में किसको फाइदा पहुंचा किसने क्या किया ये तमाम मुक्तलिफ सवाल है लेकिन पिछला जो record है पिछली जो history है वो क्या कुछ कहती है और खास्त और पर कॉंग्रेस का अगर मैं जिक्र करूँ तो जब सड़क्छाप गुंडा किसी को कहा चाएगा सेना अध्याक्ष का कोई नाम उस पर सड़क्छाप गुंडे का टैग लगाना और उसके अलावा बहुत सी कुछ ऐसी बाते करना जिससे अपने आप में मनी शंकर आईयर जाते हैं पाकिस्तान में वहां के न्यूज चैनल के सामने बोलते हैं वहां कहते हैं कि आपको न्यूज चैनल वालों को कहते हैं पाकिस्तानी न्यूज चैनल को कि आपको इंडिया को भारत की सरकार को आइना दिखाना चाहिए जब मनी शंकर आई एर पाकिस्तान में बैठ कर वहां के न्यूज एंकर्स को ये नहीं कह सकते कि पाकिस्तान में क्या कुछ चल रहा है पाकिस्तान की मजार्प में कुछ लोगों ने जाता कि मिननत की थी और जिन्ना को जो है सारवजरी क्रूप से कह लेकर के लिए ने इस प्रकार के प्रकार के पर तब्यों को ले करके आप किसी एक पार्टी को मत खड़ा करा कर दिये कटगरे में मैं ऐसे सेकड़ों वक्त में बता दूँगा अब मैं आपके भी बताया कि धुरुप सक्स है ना जो मद्य प्रदेश के अंदर भाति जन्ता पार्टी का लग कारे करता था वो आई एसाई का एजेंट निकला और उसको पकड़ा गया है आपने आस तक यह बताय दो आपके पाकिस्ता आपने बताया कि लाल के सानवाड़ी ने वाहपन जिन्ता की मजार पर रिशुल चड़ाई थी और शुल चड़ाने के बाद करता यह देश का बड़ा और उसका लिए जेंटा को आपको बताना पड़ेगा कि इस देश में सेना आपकी सुरक्षा में आपने बताया के लोगों का मनोबल आप क्यों गिरा रही है आपके लोग इस तरह का सवाल आप पूछ कि क्या काम कर रहे हैं करनल ओमीर सिंग जी आप ये बताई कि दरसा डिर्टी पॉलिटिक्स आज का हमारा मुद्ध है और सुबह सवेरे से आज जो दिन था एक पाक दिन था जिसमें हमारे शहीदों ने शहादत थी उसको याद करने का दिन था लेकिन फिर सियासत शुरू हो गई क्या आज के दिन म सबसे पहले तो कुलदीब जी में आपका धन्यवाद करूँगा कि आज आपने इतने अच्छे विशे पर डिबेट की आपने ये बहुत अच्छे विशे लिए आपने और उससे भी पहले में करूँगा कि जो पुलवाम में सही दुए थे आज के दिन 40 जवानों को उनको स बड़े गर्व की बात थी उनको समनमन करते हैं उन माताओं को परिवारों को नमन करते हैं आज विशे है कि लाव और हानी का आज देश एक अच्छी रप्तार से चलने की स्थिती में हैं ऐसा नजर आ रहा है लेकिन मैं उसको भी अलग छोड़ता हूं थोड़ा सा हम चलते दीजिए राजनित के बहुत मुद्दे हैं मेरे देश के जो राज जो राहूल जी ने विशे लिया है हो सकते है राहूल जी ले सकते थे विशे राहूल जी जाते उन परिवारों के घर पहुंचते कि एक साल में आपके साथ क्या क्या भारती जिनता पार्टी ने या सरकार ने आपको सहयोग दिया नहीं दिया वो जाके पूचते और दर्द जानते उसे कोट करते और 20 दिन बाद 3 मार्च से फिर संसद सत्र सुरू हो रहा है संसद सत्र में उस विशे को उठाते आज मजाक नी होनी चाहिए थी उन सहीदों पे जोने हस्ते हस्ते उन माओं के लाल ने हस्ते हस्ते जान दी थी तो वो मजाक नी होनी चाहिए थी संदी दुबे इस सवाल आप से कि आपने 2019 में बहुत बड़े मेंडेट्स से चुनाव जीता और उसके पहले बहुत कुछ कवाय दिये ही चल रही थी कि पाकिस्तान को मूतोर जवाब दिया गया बालकोट में जो स्ट्राइक की गई उसमें 200 से 300 आतंकी मार दी गया मुझे नहीं पता आपने इसका राजनितिक फाइदा उठाया नहीं उठाया कॉंग्रेस ये कहती है आपने राजनितिक फाइदा उठाया लेकिन अगर वाकई उसमें राजनितिक कहीं से भी आपको एज मिला तो आपकी जिम्मेदारी नहीं बनती थी कि उन वीरों को याद आर्थिक साहता नहीं मिली और जो तमाम वादे कर दिये गए यारी एक मुद्दे पर सरकार आपकी बन गई आपको उससे पहला बड़ा मंडेट मिला लेकिन आप उन शहीदों को भी भूल गए जितने भी सहीद हैं अब बड़ा बड़ा अच्छा बोलते हैं आप विशय को क्या करेंगे भटका देंगे और जो नहीं होगा सरकार वो हर पहल करेगी जो जवानों के हित्म है आप परेशान बिल्कुल नहों बिल्कुल नहों वो जवान हमारे भी हैं और हमने उनके लिए सपत ले रखी है उनके परिवार के सुरक्षा की सारी जिनमेदारी देश के प्रधान मंत्री किये कोई भेद्वाव नहीं होगा हर यह दिपार्टमेंट आपको देश के संविधान की सरचना नहीं पता है कि जो जिस विभाग का अधिकारी होता है वही से वो केडर बेस्ट जो उसका है वो तैख करता है क्या होना चाहिए वह रही बात इस जवानों कि कि वहां पे प्रिक्रिक बनाने के लिए नहीं गए वह पे उन्होंने देश कि पीजिए में जान दिया रहा एसे एक साल जब भीद गया है उनको अब तक मुहाबदा नहीं मिल रहा है उसके राओ जी दोलों तर्था पिक है अब उतमे जाज चल रही है एनाई यह जाज कर रह पूरा देश खड़ा है आप चलिया आगे बढ़ते हैं पोड़ी हखीकत समझने की सोशिश करते हैं जी ओमवीर सिंग जी रिटारीड करनल ओमवीर सिंग जी हमारे साथ है ओमवीर सिंग जी आप ये बताईए के धाई हजार सियार पी एफ के जवानों का काफिला अगे बढ़ रहा था इंटेलिजेंस इन्पुट भी थे के कोई आतंकी हमला हो सकता है चलिए शियाम जाजू इस वक्त हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़े हैं बीजेपी गरासी उपाद्याक्ष है शियाम जाजू जी बहुत-बहुत स्वागत है आपका और आज की हमारी जो घर्मा घर्म चर्चा है वो इस मुद्दे पर है आज वैसे तो हम पुलवामा के शहीदों को नमन करते हैं लेकर उस पर जो डिर्टी पॉलिटिक्स चल रही है उस पर हमारी ये चर्चा राहुल गांदी ने ये साफ दोर पर कहा है कि इसका फाइदा किसको पहुँचा और कम से कम जो उसकी जाच हो रही थी या जो पूरा मम उसकी जवाद दे ही तो तैह होनी चाहिए दी पुल्वामा एटैक और उसके बाद इस प्रकार का जवाब दिया गया है यह वोल्बैंक की राज़ीती नहीं थी पर कांग्रेस वालों को यह सूचने के लिए इतना यह भी विचार करने की शमता भी नहीं है पुल्वामा के अटैक के बाद जो अपने देश में उन्रही किया है पर इस पर कार की राज़ीती कोखिया सेखने का काम करना जिस पर कार के कॉमेंट में देख रहा हूँ उसके गारत पूरे देश को नका रहा है कांग्रेस के निसाओं को सद्विती देले प्राउचना करना अपने हाथ में लेकिन शाम जाजू जी बिलकुल इस बात पर डर्टी पॉलिटिक्स नहीं होनी चाहिए कांग्रेस पहले भी प्रमान मानती रही है जिसको दरकिनार कर दिया गया है देश की जनता जानती है और अपनी सेना पर भरोसा रखती है लेकिन अगर इंटेलिजेंस इंपुट थे धाई हजास CRPF के जमानों की बड़ी कॉनवाई सत्तर गालियों के साथ आगे बढ़ रही थी और उस पर इतना बड़ा अटेक हो जाता है उसकी जांच का क्या हुआ अजवाद Ćपिस के कई भी देशखया कर लेंगे उसका प्रवादर्में पेटे हुए लोग करते हैं, तो मुझे अधिकारी ने किये हैं, मुझे लगता कि देश के वाइदर इंटरेस्ट में उन पर बरुसा रखके करना चाहिए, इसी को ऐसा लगेगा कि हमारी सादत और अमारी उन पजिया तो, तो मुझे अधिकारी ने कि देश के लिए लेने वारी जो लोग हैं, उन पर भी भरुसा रखके करना चाहिए, बिल्कुल जायस बात है, यह कॉन्पिदेशल मेटर भी हो सकता है, लेकिन आज के दिन कम से कम ये सवाल करना मेरा पूरी तरह के से जायस होगा, कि 40 जवान जो पुलवामा अटैक में मारे गए, उनकी सुध क्या सरकार ले रही है, क्योंकि हमारे पास कुछ रिपोर्ट्स आई हैं, जिनमें आर्तिक साहता नहीं मिली, जो वादे किये गए, पूरे नहीं हुए, जो वादे कि जो वादे गए, जो वादे गए, जो वादे जो वादर पर जाकर बनाते हैं, और आज तक कभी नहीं हुआ, इतना बड़ा काम, जो वादे के जो वादे के लिए, जो वादे के बाते हो, इस सब बाते मोदी जी के निकृत्रों में हुई है, और मुझे इसा लगता है, इसको हद के देखना चलिए, केवल इस परकार के किशु बनाके, आज की वो शादत याद की परकार पिक नहीं करने के जीए, जी बहुत शुक्रिया श्याम जाजू जी, आर नाइन टीवी से जुड़ने के लिए बात चीट करने के लिए, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, रिटार करनल ओम विर सिंग जी, आपसे ये समझना चाहूँगा, वाकई, जब अ इसमें आपको डटी पॉलिटिक्स नजर आती है, या वाकई गुझाइश है, इन्वेस्टिकेशन की? ये चल रहा है, इसी दिन क्यों? क्योंकि हमारे राजनीती और राजनीति गोंगा, स्टेंडर्ड इतना गिर गया है, कि हो हर बात में, हर बात में अपना एडवांटेश देखते हैं, देश को नहीं देखते हैं, आप एक उस परिवार से पूछिए, जिसका एक आदमी शही होता है, उस परिवार पर क्या गुजरती है? यहाँ चालिस ऐसे परिवार थे, जो शहीद हो गए देश के लिए, जब आप इस तरह की बहस करते हैं, मुझे सबसे ज़्यादा चिंता होती है, देश की प्रेजन्ट फोर्सिज के मुराल के उपर में, कौन आदमी कल को इस से ना में बरती होगा, जब वो देखेगा की मेरे मरने के बाद, मेरे पर्वार की इस तरह से दुगती होगी, बजाए उसको कोई सहुलिat, फैसलिटी देने के लिए उसको हैल्प करने के बजाए, इस तरह से लोग बहस करेंगे, और उस पे शक करेंगे, मेरे उसका ये केवल राजनीतिक ये हैं जो अपने अपने फाइदे के लिए हर इंसिडेंट में अपना पॉलिटिकल एडवन्टेज ढूंड रहे हैं इसलिए अगर राहूल गांदी को या दिगविजे सिंग को किसी को भी कहना था पूछना था तो क्या उन्होंने आजी का दिन चुनाता ही है ठीक है और 1971 के बाद 2019 में 14 तारीक को जो पुलवामा अटेक हुआ 1971 के बाद पहली बार एलो सी लांगी गई इसको आप किस नज़रिये से देखते हैं वाके पूरा डानेमिक्स बदल गया था और उसके बाद धारा 370 को हटाने के बाद जब उससे पहले दरसल ये बाते की जा रही थी के खुन की नदियां बहे जाएंगी कश्मीर हमारे साथ रहने ही पाएगा आप किस तरीके से देखते हैं कि उसके बाद धारा 370 हटने के बाद कश्मीर की जो इश्यूस है वो नॉर्मलाइज होई है चीजहन जी है और एक अक्रामक ढंक से जो सेना ने पुल्मावा अटैक के बाद पाकिस्तान पे हमला किया है दर्शाता है कि गॉश्मार्मेंट पॉलिसी में चेंज है और इसी चेंज की वजए से पाकिस्तान गबहाया हुआ है और बिल्कुल ये दिख रहा है और काश्मिर में शानती आप देखी रहे हैं अर्विंद कठेरिया जी समाजवादी पार्टी के नुमाइंदे हमारे साथ है अर्विंद कठेरिया जी जैसा राहूल गांधी का मानना है और कई बार वो गलत मौकों पर या सही मौकों पर गलत बात कर जाते हैं आप उनकी बातों से इतफाग रखते हैं आपका भी यही नजरिया है पठानिया जी सबसे पहले मैं उनके सहीदों के चलणों में सुर्दा सम्मन अर्पित करता हूँ और उनके परिवार के लिए दूआ करूंगा कि भखवान वो संगर्स करें और आगे बढ़ें देखिए जब विपक्ष कोई सवाल उठाता है वैसे उनकों सही मौकों पर सही बात करना चाहिए ऐसे मौकों पर इस तरह की बातें नहीं करना चाहिए इसके एक दिन पहले आगे पीछे बात कर लेना चाहिए लेकिन मैं आप से पूछना चाहता हूँ कि जिस तरह से भरती जंता पार्टी 2014 के बाद जब से सरकार बनाई है बात बात पे हमारी शेना हमारी शेना कहती है वहाँ पर पचीस सो साइनिक थे उन्होंने हिली काप्टर और एरोपलेन की मांग की थी आप देखिए करम बार से आब अध्यन कीजिए कि उनकी बातों को क्यों नहीं माना गया वहाँ कितनी सुरक्षा ब्यवस्ता थी ऐसे इस्तिती में एक जो साड़े तीन सो किलोग्राम या चार सो किलोग्राम के आसपास आडियक्स वहां कैसे पहुँच जाती है इसके बाद देखिए आप सीरी जोड़िए इसके बाद जो देविंदर थी जब मुकस्मीर में अरेश्ट हुआ है उसकी वहां डूटी लगी थी और इसके अलावा बहुत सारी घटना है जहां वो उपस्तित रहा है वहां भी ऐसे आतंगबादी हमला हुए है तो आप इसमें देखिए बिपक्च आकर सवाल उठाता आए तो सरकार अपनी ताकत और बल से उनकी आवाज़ को दबायना उस पर जाच करे और उसकी जाच की एक लिमिट हो समय होगी भाई हम इतने समय में इसका निसकर्स निकालेंगे और बिपक्च को जाच करके बताएग भाई इसमें बिल्कुल ठीक है ये सवाल मैं लोंगा ये सवाल लूँगा संदीब दूबे साहब से लेकि मैं अगर सवाल आप से आपके जो संग्शक है पार्टी के वो भी डिफेंस मिनिस्टर रहे और लगातार जगहने अपरादों का जनसंगारों का वहाँ पर सिलसला चलता रहा चटी सिंग पुरा से लेकर ना जाने कितने हत्ते अकांड हुए उस वक्त कभी आपको नहीं लगा किस तरीके की कोई जांच होनी चाहिए इस तरीके की कोई मिली भगात हो सकती है अब आपको क्यों लगता है जब भी कोई ऐसा मामला आता है आपको क्यों लगता है इसमें कोई मिली भगात हो सकती है तो पर आपका नज़री है राहुल गांदी से मुक्तलिफ तो नहीं है यह लोग इतना बोल रहे इन लोगों से यह पूछिए कि जो हैं कि इनके पास लिश्ट है कितने लोगों के पैसा नहीं मिला हैं यह समान जाया है लेकिन आप जा में सवाल खड़े करना चाएंगे हमेअ से अनक भारति सेना का राजनेती करण करते हैं क्यों करते हैं और incident को मदद नहीं मिल लगयária मैं सोचल मीडिया पर अक्सर देखता हूँ कि मुझे कई उनके बच्चे और महलाय रोती हुई या कोई रोटी और दाल का सवाल उठाता है तो क्या इनकी सेना इनकी पार्टी यही करेगा उसको दंडित किया जाए उसे बर्खास कर दिया जाए आज आप देख लीजिए स्याचीन में वहाँ पर जो इतना मैनस सेंटी ग्रेंड में तक्रेश रहे हुई थोड़ा सियासत की बात होई रही थी उनको परदी नहीं मिल लई है विश्वेंद्र कुमार जी केजिवाल साहब ने केजिवाल साहब ने वह बयान देने छोड़ दिये जो सीधे सेना पर वार करते हूं और आज उनकी नईया पार हो गई लेकिन दिल्ली में लगातार दो बार शुन्य के स्थिती में पहुँचकर कॉंग्रेस ने अभी तक ऐसा लगता नहीं है सबख लिया और उसके बार फि गंभी रिस्ति हैं इनके पास मुद्दे अच्छे हैं बहुत सारे विपक्स के पास कहें या कांगरेस की बात है कांगरेस के पास कहें तो इनको मुद्दे लेने चाहिए इसमें दो राएनी है हम यह नहीं कहते राजनिती है राजनिती करेंगे वो वो करें राजनिती लेक पिता वो है उनसे हाल चाल पूछते कि आपके क्या हाल है कि आपको वह चीजे मिली है जो आपका हग बनता है और फिर उसको तरीके से देश के सामने लापने तुम अच्छी विशह था भारतवाजी एक मिनट प्लीज दूसरा विशह कि साथ-साथ जीरो की आपने बात कि दिल्ली की यमना नदीगे पास दोनों तरफ सबजिया हो रही है और वो जहर है आप सबने देखा आपने टीवेर रिपोर्ट दिखाई है तो यह मुद्दे गंबीर है पानी अच्छा नहीं यह मुद्दे हैं वे लेने चाहिए उन पे चलना चाहिए ऐसे मुद्दे लेकर के फजियत नहीं कराने चाहिए इस देश के लिए पूरा देश पूरा अपना भारत माता का बच्चा बच्चा अपनी माता के लिए दरती मा के लिए बलिदान होने को तैयार है और वो माँ खुशी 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 ते देश पर बोर रहुला जी आप से सवार तो उसमें अंडर कंट्रूल है दिली का लेकिन revenue expenditure जो है बढता जा रहा है capital expenditure बिलकुल नहीं यारि कि कोई नई योजना नहीं कोई नई building नहीं दिली जो कि भारत का भारत की राधधा नहीं है पठानी आज़िए जो कि उनमुद्बों को छोड़कर Congress कभी रफाल पर चली आती है वहां से अगर response नहीं मिलता तो पिर पर आ जाती है response वहां से नहीं मिलता है तो गय सिलिंडर पर आ जाती है और कली के लिए गय सिलिंडर को चोड़ कर आज इस मुद्धे पर आ गई आज जहाँ उन्हें नमन करना चाहिए था आपका रियक्षिर लेकिन साथ ही साथ आपको संतुलन बनाना पड़ेगा इन सरकारों को यहां पर पूछा जाना चाहिए था यह भारती हैं ता पार्टी और कॉंग्रेस दोनों की फलता रही कि उन्होंने आपनी पार्टी से यह नहीं पूछा कि आपने कितने फ्लाइवर बनाए वो बहुत असानी सी यह कहके निकल गए कि हमने इतने इतने क्लासरूम बनाए नहीं पतापाई कि उन्होंने कितने स्कूल बनाए चूकि उनके पास समस्या यह चीज की थी कि उनके अभिकान स्रासी कि सूसल सेक्रेरिटी पर खर्च हो र पुल्दीब जी वहां पर जैसे कि मैं कहलगाओं गया था वहां पर रतन ठाकूर जी जो है कि वह सहीद रतन ठाकूर के परिवार वालों से मैं मिला बड़ी एक दुखत सी स्थिती मैंने वहां पर पाया वो कह रहा है कि राजी सरकार का बिहार सरकार का उनको रासी मिल गिया लेकिन अभी तक उनको जो दर्जा उनको नहीं मिला उनको एक तरह से जो सहीद का दर्जा अधिकरित तोर पर जो कहन सरकार के द्वारा नहीं मिला है कैंद की रासी उन्हें नहीं मिल पाई है और दुखी देखे परिवार वाले दुखी यहां पर भी है कि आकिर ये संपू करते हैं और इसका आपको फाइदा पहुंचा भी लेकिन आप छोटा सा फाइदा उन सेनी को तक नहीं पहुंचा पाए यह बड़ा दुख्की बात है यकीनल यह बहुत दुख्की बात यह है कि राहुल जी जो पूछ रहे हैं मैं पूछना चाहता हूँ यह हमना कहा हुआ एक मिनित आप ही सवाल का जवाब देखें हमना कहा हुआ अरे भाईया चुन करो आप फाइया कहा लोग जूई है पुल गाउं में केस कहा चाहा है राश्ती सुरक्षित माग्या कैल को पूर्पनी हो सकते हैं में लेकिन के आशने काम के लेगे हुआ है है आप अगileeल यह सुर के लिए और प्रिवन है अजम्ट है कर लिए अ हैया राश्ताह कि जिकाने हो है कुल्दीब जी जो आपने मुद्दा रखा डर्टी पॉलिटेक्स और आप लगातार यह कह रहे हैं कि राजिती करती है कांग्रेस और यह करती है और यहां बेटे हुए बहुत सारी पैनलिस्ट हमारे तरह तरह से प्रशनवार्चेक्षिन उठा रहे हैं तो मैं आपसे यह समझना चाह रहा हूं और समझाना भी चाहूंगा कि डर्टी पॉलिटिक्स कहां से शुरू हुई डर्टी पॉलिटिक्स वहां से शुरू हुई कि जब हमारे पुलवामा के 40 जवान शहीद हो गए शहीद होने के पर उसके उपर पुलवामा के शहीदों के पोस्टर लगाए गए उन्हों पोस्टर लगा करके बोट मांगे गए ले टन पुपोल रिख्टी यह देश्कें ना चुपोल रिख्टी यह दो हैं तो हमने आपना किया पहले भी हमने पर वहां ने कर चुके है लेकिन वहापक खड़े होकर सेना के नाम पर आप अपनी कमें पर चुपा कर बहुत मांग रहे थे वो डर्डी पॉर्टिक स्थेज दी और आज अब पूच रहे हैं तो आप रहते इस देना तुम्हें पसंद नहीं है तो आप रहते इस देना तुम्हें पूसा जाएगा और अच्वारा था विए होकर रहे हो कि अधरशत नहीं करभत कर रहे हैं यह कंपरीवारों कीमें अधर हैं जहां बहुत कि करते दो झाल्या है नाहीं हम आप ये बताइए ये बताइए कि आप शुन्य पर दिली में रहे अब यहाँ पर आपकी दिली यूनिट रुगी है रही बताइए आपके दिली यूनिट गजिए आपके दिली यूनिट पर आपके दिली यूनिट गजिए अनलेगा है अगर परिवार वालों के पारे विपक्ष को जाने चाहिए विपक्ष को धर्दा करना चाहिए विपक्ष कुछ नहीं करेंगा और आप विपक्ष की कि विजानते कर रहे हैं याप के पास है आपकी बातों से विपक्ष खत्म होता जा रहा है यह सबसे बड़े दुखी बात है आप आउट सोर्स कर दूसरी पार्टियों को अगर रहेंगे नहीं तो कैसे मुद्धे उठाएंगे और अगर सत्ता पक्ष के कामा की जिम्मेदारी बिपक्ष के उपर पड़ डालिये कि बिपक्ष को उनके सहीदों की जो काम भोने थे वो पिपक्ष कराएगा सहीदों के अगर परिवालों का काम भर्ण पोशन नहीं कर रहें तो वो पिपक्ष की मिदारी है कोई भी सेनिक का सो उनके गाउं नहीं बेजा जाता था उनके सो को गाउं बेजने का काम उनों किया और बहुत सारा इंक्रीमेंट लगाया आप लोगों को उनसे सिख्चा लेनी चाहिए आदमी से सCH Yeah, Come समस्ति, इस आप लिएी, हम सबस happened के सीखने का इतकर नाम तो लों रहे है। लोकतंतंर में हरलिका सीख्किक इन लक्ति महान गईता है। यह सेरकार हर रह व्कति से से सिख्क रहिए है। लेकिन ऐक बात क्याने का है . प्रिज़ें निस दे पर ही और उमवीर जी से पूछते एक पार्ड बाट पूर्टे यह बोट बैंक कर शितकना पूरे यह वो शायद मुलाहिम सिंग के जमाने में नहीं था 40 साल पुराने यह मुद्द था अलग बात है कंडल उम्वीर सिंग जी मैं आपसे ये जानना चाहूंगा मुद्दे तो तमाम है उस पर सवाल खड़े किये जा सकते मेरे को ओवरॉल आप बताईए कि मोधी सरकार जो आई उसके बाद उसने शूर मचाया डिंडोरा पीटा वो कहते हैं कि हम अपनी सेनाओं को सशक्त करने जा रहे हैं और वो दावा भी मेरे सेना अंवादी प्रदान मंतरी की रिस्पेक्ट यह हो गई है आदनी मनमुण सिंग जी प्रदान मंतरी थे अरे अब या इनके बारे में इस अड़े किसी को दो और गभाशा दिजे ना इसलिए अच्छा कर रहे हैं अब परिदे आप हैं जिसे आप आपके आपको पा हमें हर हलत में देश के बारे में सोचना है आज देश का जो इंटरनेशनल सेनेरियो है उसमें हमारे देश की क्या पोजिशन है पहले से बहुत अच्छी है अब खत्म कर दी है हमारी सेनाएं पहले से जाजा शक्त हैं उनमें डिसिजन लेने की फ्रीडम है और जिस तरह से काश्मीर में उन्होंने पूरा मामला शांस किया और दीरे दीरे इस्टन साइड में भी पीस आई है तो इससे लगता है कि हाँ जो प्रेजेंट गवर्मेंट है उसने कई डिसेजन ने आप इसकाई का देख लिए उसी के साथ बहुत सुपाजियों के अच्छा उनी के साथ सारे सारे मेरा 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 सब्सक्राइब अगर अगर सशक्त हुई है सेना और हमारी सेना को मौटनाइजेशन बड़ा जरूरी है वो कर रहे हैं सब्सक्राइब तो महज 6% का इसवार इसाफा किया है सब्सक्राइब तो जबाब दे रहा है आप एकानोमी की बात करते हैं देश में पहले नोट बंदी हुई उसके बाद GST लाया गया तो नेचुरली जितना भी ब्लैक का पैसा था चुनिये और क्या है वो अब कर रहे हैं अब जर्ण ब्लैक मनी ने कर रहे हैं अब पाकिस्तान को लगा तोड़ा पहादेश बनाया तोड़ा पहादेश को बाद कर सके अब पाकिस्तान हिमाकत कर सके आज वो स्थितिया नहीं है इसको मनना पड़ेगा सबसे बहुत पाकिसार कर साब इसको मनीधर पहादेश वह इसको मनीधर ने कर देंगा इसको मतर्क रहे हैं आप ने कर देंगें सुनिया तो सही यार आप सुनते लिए अपूलो साथ सोसता नहीं है एक मिन एक मिन एक मिन अचार पंक्तियर के सुनिया पूछा है अपने एकॉनोमी का पूछा है एकॉनोमी जो है पहले स्लो पेस पे आएगी और पड़ाईगी अविस्वेंदर जी आप इनकी बहस में नवड़ीए तो ठीक है विश्वेंदर जी आप बताइए कि मेरे को पाकिस्तान आज आज की तारीख में वह utilizz कर सकता है जो और तो अच्छा सवाला आपने किया आज पाकिस्तान की हिमत नहीं होती कुछ भी कहने रसोचने के लिए हमारे देश के लिए गर्व की बात है ऐसा अटेक लूबा के बाद जो बाल промही और डेस उसके लिए हम देश के परदान मंतरी को नमन करते हैं अच्छा काम किया उन परिवारों को सहीदों को एक सर्दांजली दी गई थी जब बाल को बलगों पर जाए प्टार किया अच्छी बात है मेरे दोस्तों मेरे भाईयों प्लीज समझो यह जंबीर विश्या है इसको अरीश बार्द्वाजी विश्वेंदर जी से मेरा सवाल चल रहा है अच्छा मैं एक और बारीक सवाल पूछना चाहूंगा आपसे बारीक सवाल यह है कि कितने सवाल दाग लिए जाए विपक्ष के द्वारा लेकिन यह समझ में आता है कि भारतिय सेना उनके रिटाइड ऑफिसर तमाम जो मुक्तलिफ जो अभी भी कारे रथ हैं उनके जब रियक्शन सामने आते हैं तो उन्हें लगता है कि मोदी सरकार में आकर वो जो जज़बा रखना चाहते उसको दिखा भी सकते हैं उन्हें लगता है कि वो पूरी तरीके से जो सरकार चाहते थे इस तरीके की सरकार हो जो हमें छूट दे जो हमारा टैलेंट है जो हमारा जज़बा है उसको बरकरार रखे वो सोच उन्हें नज़र आपी सही का आपने मेरे भाई रहूल जी कर्पिया प्लीज आप है कुल्दीब जी अच्छा सवाल है आपका और जवाब चुकि हम भी उन परिवारों से आते हैं जा फोर्ट में बहुत सारे और उनका जो मानना है आज देस में उनका ताकत बड़ी है आज वो हमत बड़ी है पाक परिवारों जानते हो जतना मिलिटर्वाजी प्लीज देट को सही तरह दो जेसकी गंभीरता विशाय देश का बहुत गंभीर विशाय है इतना वरे बहुत बारे बड़ी इतना आप शायर ना जानते हो जतना करनल साथ जानते होंगे इस बाद से तो इतफाग रखते हैं आप करनल जेपी सिंग जी वाकिए बताई है कि आप सेना के नजरियों से सेना के नजरियों से आज के दौर में भारत कितना महफूस है करूंगा कि आज का जो विशह बहुत गंबीर है मैं खुद जम्मू कस्मीर का बैटल के जुल्टी हूं क्योंकि आतंक वादी ने मेरे ऊपर हमला किया था आरेस प्रसेक्टर में 1906 में की बात है इलक्षन से पहले उस टाइम यह इस्तिती थी के गोली चलाने के लिए हमें पीछे से ओर लेना पड़ता था आज जो हमारी शसस सेना हैं आज जो हम महसूस करते हैं को जो सेना को अधकार दे रखा है कि अगर आपके ऊपर कहीं पर भ दिन वहां पर डूटी कर रहा है उसको अगर पीछे से हुकम लेना पड़े तो यह बिल्कुल सही बात नहीं है आज के संधर्व में पाकिस्तान की भी पाकिसी तरह की जुरत नहीं कर सकता कि वह भारत की तरफ को आँख उठा ले और उस तरह से जो अगर उसने को जुरत की है उसका हमने मूतोर जवाब दिया है आज हम सब तरह से ससक्त हैं आज भारत सरकार ने सीडियर यही बज़े है कि जब बद्रा लिया गया अदर चबिस तारीक को तो अभी नंदन को अर्टालीस गंटे में पाकिस्तान नहीं चोड़ता नहीं और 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 में कहना चाँगा अधिया विल्कुल विल्कुल जी चलिए वक्त मुकमल हो गया वक्त मुकमल हो गया आप सभी का प्लीज बहुत बहुत शुक्रिया वक्त पूरा हो गया बहुत शुक्रिया आप सभी का बहुत शुक्रिया आप सभी का तो आज सुबह सवेरे से दिन कुछ और था लेकिन इस पर जो सियासत शुरू ही वो थोड़े निम्स्तर की शुरू ही और इसका अगास किया कॉंग्रेस के पूरवा ध्यक्ष राहुल गांदी ने उसके हासिल हो गाए लेकिन ऐसा नहीं हुआ सियासत हुई और सियासत के स्थर पर पहुंच गई वो आपने देखा आपको खुद अंदाजा लगाना है कि 2019 में जो शहीदों का बलिदान हुआ उसके माइने क्या है बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि चालीज हमारे फौजी मारे गए थे उसके लिए जिम्मेदार कौन है ये राहूल गांधी जी के दिमाग का खोखला पन है आज जो कोमेंट राहूल गांधी का आया है वो शर्मनाक कोमेंट है